बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स। बच्चों, जैसा कि आप सब लोग जानते हैं कि पंजाब यूनिवर्सिटी के ऑनलाइन एग्ज़ाम के हवाले से मैंने काफ़ी वीडियोस बनाई हैं जिसमें बच्चों को मैंने काफ़ी Guidance दी है कि वो अपने पेपर को कैसे सॉल्व कर सकते हैं, या फ़र्ज़ करें अगर बच्चों की कुछ कुछ प्रॉब्लम्स हैं तो वो कैसे अपने इन प्रॉब्लम्स को सॉल्व कर सकते हैं। तो बहुत सारे ऐसे स्टूडेंट्स जो कि हमारे Allama Iqbal open university के तहत तालीम हासिल कर रहे हैं, तो उन्होंने भी मुझसे बार बार यही इसरार किया कि आप ओपन यूनिवर्सिटी के हवाले से भी थोड़ा सा हमें Guidance दें। तो आज की इस वीडियो में मैं आपको ओपन यूनिवर्सिटी के हवाले से थोड़ी सी Guidance दूंगी। जैसा कि आप सब लोग जानते हैं कि Covid 19 की वजह से हमारा ज़िंदगी का जो हर शोबा है वो मुतासर हुआ है। हमारी ज़िंदगी गुजारने के जो अंदाज़ हैं वो टोटली तौर पर चेंज हो चुके हैं। इसी तरह अगर हम तालीम की बात करें, चाहे वो Distance education हो या फॉर्मल एजुकेशन हो, तो उसके भी अंदाज़ जो है वो टोटली तौर पर बदल चुके हैं। इसकी एक अहम मिसाल आप BA और बीएससी का ऑनलाइन एग्ज़ाम ले सकते हैं, जो कि पंजाब यूनिवर्सिटी बड़ी कामयाबी के साथ इसको करवा रही है। तो दूसरी तरफ जब हम ओपन यूनिवर्सिटी की बात करें तो उसका भी एक प्रोसेस होता है। ये नहीं है कि बच्चे जो हैं वो घर बैठे तालीम की तरफ तवज्जो नहीं देते, बल्कि जो ये Non formal education सिस्टम है ये भी एक मुनज़्ज़म अंदाज़ में बच्चों के साथ कांटेक्ट भी करती है और इसके साथ साथ बच्चों की असाइनमेंट के ज़रिए भी उनको मॉनिटर करती है और उनका रिटन एग्ज़ाम भी लेती है। तो बच्चों, आज की इस वीडियो में मैं आपको Assignments के हवाले से थोड़ी सी Guidance दूंगी, चूँकि मैं ख़ुद भी ओपन यूनिवर्सिटी की Tutor हूँ, इस हवाले से भी मैं अपना एक्सपीरियंस जो है वो आपके साथ शेयर करूँगी और इसके साथ साथ बच्चों को भी मैं थोड़ा सा आने वाले जो उनकी Assignments को सबमिट करने की डेट है वो 15 October है, उस हवाले से भी थोड़ा सा मैं उनको Guidance दूंगी। तो बच्चों, आपने इन पॉइंट्स को थोड़ा सा मद्देनज़र रखना है। सबसे पहले तो आपको इस बात का पता होना चाहिए कि पोस्ट ग्रेजुएट जितने भी यूनिवर्सिटी के प्रोग्राम्स हैं, जिसमें कि BED है, MED है, BS के प्रोग्राम हैं, या कोई भी MA का कोई प्रोग्राम है, एमएससी का कोई प्रोग्राम है, या इसी तरह एमफिल का कोई प्रोग्राम है, तो उसकी असाइनमेंट जो हैं वो Handwritten नहीं लिखी जाएंगी और ना ही Handwritten आपने सबमिट करवानी है। जैसा कि पहले ये होता था कि बच्चे जो हैं वो Handwritten Assignments लिखते थे और वो अपने मुकर्ररा टाइम से पहले ट्यूटर्स साहिबान के पास जमा करवाते थे और ट्यूटर्स जो उनसे थे वो उनको चेक करते थे और बच्चों को एक पर और असाइनमेंट वापस करते थे और बाकी एक परत अपने पास रखते थे और एक परत जो है वो बच्चों का यूनिवर्सिटी में जमा करवा देते थे। इसके साथ साथ वो बच्चों का Result भी यूनिवर्सिटी में जमा करवाते थे। लेकिन अब ये सिस्टम टोटली तौर पर चेंज हो चुका है। जैसे मैंने बताया कि Covid 19 की वजह से, जिसमें कि हमने सोशल डिस्टेंस के असूल के ऊपर अमल पैरा होना था, तो यूनिवर्सिटी ने बच्चों को ये सहूलत दी है कि आपने ऑनलाइन जो है वो Assignments जमा करवानी है। तो बच्चों, सबसे पहले आपने इस बात को मद्देनज़र रखना है कि आपने Handwritten Assignments नहीं लिखनी, बल्कि आपको Assignments जो हैं वो ऑनलाइन अपने Tutor साहबान को सबमिट करवानी है। दूसरी बात जो बड़ी अहम है वो ये बात है कि Assignments जमा करवाने की Last date जो है वो 15 अक्टूबर है। लेकिन अगर फ़र्ज़ करें आप 15 अक्टूबर को ही अपनी असाइनमेंट जो है वो अपलोड करते हैं, तो उस वक्त सिस्टम के ऊपर बहुत ज़्यादा रश होगा, बहुत ज़्यादा Burden होगा और अक्सर बच्चे यही शिकायत करते हैं और फिर उसके बाद अपने Tutor साहबान से फ़ोन के ऊपर ये बात करते हुए नज़र आते हैं, मैडम सर मेरी फ़ाइल ओपन नहीं हो रही तो मैं अपनी असाइनमेंट जो है वो कैसे अपलोड करूं। तो बच्चों, अभी बहुत सारा टाइम है, आप अपनी असाइनमेंट जो है वो कोशिश करें कि सितंबर के महीने में जमा करवा दें ताकि आप इस परेशानी से बच सकें। अच्छा बच्चों, कुछ बच्चे ये सवाल करते नज़र आते हैं कि उन्होंने अपनी Assignments को अपलोड कैसे करना है। तो बच्चों, आपने अपनी असाइनमेंट चाहे कंप्यूटर के ऊपर वर्ड में आप टाइप करें या आप अपनी असाइनमेंट हाथ के साथ लिखें। यूनिवर्सिटी ने आपको बताया है कि वेब स्कैनर के नाम से एक प्रोग्राम है, आपने वो अपने कंप्यूटर के ऊपर डाउनलोड करना है और उस प्रोग्राम के अंदर आपने जो भी आपकी असाइनमेंट है, चाहे आपने हाथ से लिखी हुई है या आपने कंप्यूटर के अंदर वर्ड के अंदर उसको टाइप किया है, आपने अपनी असाइनमेंट का जो हर पेज है वो बारी बारी इस प्रोग्राम के तहत अपलोड करना है। जब आप अपनी सारी असाइनमेंट को अपलोड कर देंगे तो वो Tutor साहबान के पास चली जाएगी और वो अपने यूज़र नेम और पासवर्ड का इस्तेमाल करते हुए आपकी असाइनमेंट जो है वो ऑनलाइन ही चेक करेंगे। अच्छा बच्चों, बाज़ बच्चे कुछ ये काम करते हैं कि फ़र्ज़ करें अगर दो बहनें एक ही सब्जेक्ट का और एक ही क्लास का एग्ज़ाम दे रही हैं, तो वो क्या करती हैं कि एक बहन ने असाइनमेंट लिख ली और वो कोशिश करेगी कि मेरी दूसरी बहन जो है वो असाइनमेंट जो है वो मेरी ही जो है इस्तेमाल करे और मैं अपनी असाइनमेंट जो है उसी के फ़ोल्डर में भी शिफ्ट कर दूं और अपलोड कर दूं। तो बच्चों, इस सिलसिले में आपको ये देखना चाहिए कि कंप्यूटर के अंदर एक प्रोग्राम है जिसके ज़रिए प्लेजरिज्म जो है वो अच्छे तरीके से चेक हो जाती है। अगर फ़र्ज़ करें आप ये गलती करेंगे तो यूनिवर्सिटी जो है वो अपने सॉफ्टवेयर के ज़रिए प्लेजरिज्म को चेक करेगी और अगर आप फ़र्ज़ करें ये गलती करते हैं तो आपकी भी और आपकी Sister की भी दोनों की जो हैं वो कैंसिल हो जाएंगी। लिहाजा आपको इस सिलसिले में थोड़ी सी एहतियात करनी है और कोशिश करनी है कि आपने अपनी असाइनमेंट अलग से लिखनी है और आपकी बहन ने अपनी असाइनमेंट जो है वो थोड़ी सी मुख्तलिफ़ लिखनी है और दोनों ने फिर इसी तरह अलग अलग करके अपनी Assignments को अपलोड करना है। तो बच्चों, आज की इस वीडियो में मैंने आपको Assignments के हवाले से Guidance दी है कि आपने Assignments को कैसे अपलोड करना है, क्योंकि Covid 19 की वजह से हम लोग ऑनलाइन एजुकेशन की तरफ जा रहे हैं। तो ओपन यूनिवर्सिटी भी इस सिलसिले में बहुत अहम और बड़े अच्छे इकदाम कर रही है कि एक तरफ तो बच्चों का वक्त ज़ाया ना हो और दूसरी तरफ उनका तालीमी सिलसिला भी जारी रहे। तो बच्चों, अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि मेरी हर आने वाली वीडियो आपको मिल सके। शुक्रिया, अल्लाह हाफिज़।